इस साल गेहूँ की थोक कीमतों में तेज बढ़त देखने को मिली है। पूरे भारत में गेहूँ का औसत थोक मूल्य नवंबर में 22 प्रतिशत से बढ़कर सत्ताईस सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल हो गया। इस साल जनवरी में यह बाईस सौ अट्ठाईस रुपये प्रति क्विंटल था। सरकारी आंकड़ों से यह जानकारी मिली है। आपको बता दें कि कीमतों में बढ़त रूस और यूक्रेन संकट के साथ साथ इस साल गर्मी के जल्द शुरुआत की वजह से फसल पर पड़ने वाला असर के कारण दर्ज हुई है। वहीं कीमतों में अगले साल नरमी की संभावना है, क्योंकि इस साल गेहूँ की बुआई पिछले साल के मुकाबले बढ़ी है और किसानों ने ऐसे बीजों का ज्यादा इस्तेमाल किया है जिससे मिलने वाले फसल ज्यादा तापमान में भी रह सकती है। आंकड़ों के अनुसार आपको बता दें कि गेहूँ का अखिल भारतीय मासिक औसत थोक मूल्य जनवरी में बाईस सौ अट्ठाईस रुपये प्रति क्विंटल, फरवरी में बाईस सौ तीस रुपये, मार्च में तेईस सौ उनचालीस, अप्रैल में तेईस सौ चौरासी रुपये, मई में तेईस सौ बावन रुपये, जून में तेईस सौ सोलह रुपये, जुलाई में चौबीस सौ नौ रुपये, वहीं अगस्त में चौबीस सौ छियासी रुपये, सितंबर में पच्चीस सौ सोलह, अक्टूबर में पच्चीस सौ इकहत्तर रुपये और नवंबर में सत्ताईस सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल था। अक्टूबर और नवंबर की कीमतें अस्थायी है। केंद्र के कीमतों को नियंत्रित करने के लिए मई में गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। राज्यसभा के एक प्रश्न के लिखित उत्तर में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि गेहूँ सहित कृषि उपज की कीमतें बाजार में मांग और आपूर्ति की स्थिति, अंतर्राष्ट्रीय कीमतों आदि से निर्धारित होती है। मंत्री ने कहा, गेहूँ का उत्पादन वर्ष 2020-21 में 10 करोड़ पंचानवे दशमलव नौ लाख टन से घटकर 2021-22 में 10 करोड़ अड़सठ दशमलव चार लाख टन रह गया है और वहीं वर्ष 2021-22 में गेहूँ की अखिल भारतीय उपज 3521 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से घटकर वर्ष 2021 से 22 में 3507 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर ही रह गई है। इस गिरावट का कारण मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान जैसे प्रमुख गेहूँ उत्पादक राज्यों में मार्च और अप्रैल 2022 के दौरान लू का चलना था। उन्होंने कहा कि वर्ष 2022-23 के रबी बाजार सत्र यानी अप्रैल जून में गेहूँ की खरीद वर्ष 2021-22 में 433.44 लाख टन के मुकाबले घटकर एक सौ सतासी दशमलव नौ दो लाख टन रह गई, क्योंकि इस अवधि के दौरान गेहूँ का बाजार मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से कहीं अधिक था। कृषि मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार मौजूदा रबी सत्र में गेहूँ की बुआई पिछले साल के मुकाबले बढ़कर 2 लाख हेक्टेयर पर पहुँच गई है। राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश में रबी की बुआई बढ़ी है। वहीं रबी की मुख्य फसल गेहूँ की बुआई अक्टूबर में शुरू होती है। इसकी कटाई मार्च अप्रैल में होती है।